भगवान शंकर जी की आधी परिक्रमा ही क्यों लगाई जाती है भगवान नारायन की चार परिक्रमा होती है राम जी की कृष्ण जी की परंतु संकर जी की कितनी परिक्रमा होती है कितनी आधी संकर जी की आधी परिक्रमा यूँ जाओ और बापिस आजाओ ये परिक्रमा संकर जी की पूरी परिक्रमा नहीं होती संकर जी के मंदिरों में पूरी परिक्रमा नहीं लगाते आधी लगाते पता है ये बात के नहीं? नहीं? अब पता कर लो ये बताओ कि ये परिक्रमा आधी क्यों लगाई जाती है इसका कारण क्या है संकर जी का एक बहुत वड़ा भगत था वो रोज संकर जी की परिक्रमा करता और संकर जी के सामने बैठा रहता लेकिन वो ऐसा जा कि संकर जी की पूजा तो करता पर माता पार्वती की पूजा ना करता इससे संकर जी बड़े दुखी रहने लगे है न कि देखो मेरी पत्नी का अब देखो कोई भी हो आप मेरा सम्मान करो पर पत्नी का पमान करो तो कोई भी प्रसन कैसे होगा पर पत्नी का सम्मान करो और उसके पती का पमान करो भाई सम्मान फिर दौनों का करो तब फिर आप ठीक रह सकते हैं अब भागत है और वो कह रहा है कि हम संकर जी के पूजा करेंगे पर यमाता पारवती की नहीं करेंगे तो वो रोज संकर जी और पारवती कहला समय साथ साथ बैठी रहें तो ये क्या करें संकर जी के परिक्रमा लगाए तो पारवती के बीच से संकर पारवती के बीच से निकल जाए तो एक दिन संकर जी पारवती जी की तरफ चिपक गए चिपक के बैठ गए तो इसने क्या किया कि दौनों को पकड़ा और यू किया अब इससे निकल गया अब परिक्रमा लगा ही चला गया संकर जी बोलिए ये तो रोज हमें अलग कर देता तब एक दिन संकर जी माता पारवती से और चिपक के बैड़ गए विलकुल कस के हाथ बांध लिया अब लगा परिक्रमा संकर जी को लग रहा था कि तुम दोनों की लगा लो तो संकर जी बैड़ गए हाथ पकड़ के तो उस ने चीटी का रूप बनाया और कहीं से जगा मिली तो चीटी बने के संकर जी के पास से निकल गया परिक्रमा होगी संकर जी वो लिए तो बड़ा चतुर निकला संकर जी कहीं तो भगता है तो रूप तो बदल ही सकता है संकर जी बोले बच्चू अब तुमारा दिमाग नह संकर जी ने क्या किया अर्ध multipl बन गए तव से संकर जी अर्धना रिश्वर कहलाак आधै संकर ची और अधैय अंहें आभ उस सिंगहासन में दो नजर ही नहीं आए अब एक नजर mier में संकर जी और आध्य में अब तो बीच से एक आख पारवती एक और चिलो эт एक तरफ की नाक का छेद पार्वती जी का एक तरफ शंकर जी का पूरा आधा अब लगा परिक्रमा अब कहां से निकलेगा तब उसने संकर जी से हां जोड़कर कहा प्रभू ये क्या कि आपने संकर जी ने कहा बेटा जिसे तुम दो समझ रहे थे हम दो नहीं हैं हम दिखने में तो दो हैं पर हम शंकर पारवती एक ही हैं दिखने में दो हैं राधा और कृष्ण ये एक ही हैं दिखने में दो हैं सीता और राम पर ये तत्व एक ही है तब फिर उस भगत ने भी जित पकड़ ली और संकर जी की आधी ही परिक्रमा लगा के लटाया तो संकर जी आधे हैं आधे में पारवती इसलिए आधी परिक्रमा होती है